नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे होमियोपैथिक मेडिसीन एलियम से टाइबम की बारे में हम जानेंगे यह कौन से रोगों पर काम करती है इसके लच्छड क्या है और यह इसे हमें लेना कैसे है मैं दिवीश्यादो स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब च लायार होती है और जी मेडिसीन हाई कुलेस्ट्रोल हाई ब्लड प्रेशर और हर्ट्स रिलेटेड़ बिमारी में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है इसकी प्रॉपर्टी होती है यानि कि जब नैरो हो जाती ब्लड वेसल्स हमारी तो वहां पर खून का प्रवाद धीमा ह जाता है कम हो जाता है तो इससे में हाई ग्लड प्रेशर की बिमारी होती है और इस मेडिसीन के लिने पर यह वापस नसों को नौर्मल कंडिशन में वापस से पहलाना डाइलेशन करना उसका यह उसमें काम आती है और इस पे बहुत ही ज्यादा एफेक्टिव मेडिसीन है और इसके अलाह म बात करते हैं न समी कोलिस्टॉल का डिपोजिशन होता है जिसकी वह जाती है इससे भी नाथे बट प्रेशर की प्रॉब्लम होती है जब आपका blood pressure हाई हो ऐसे कि इसमें आप जब इस medicine को ले रहे हैं तो इसमें बहुत ही ज्यादा effective यह काम करेगी इसके जो सिदेंट्रि लाइक जदा प्रसंद करते हैं उनको अराम वाला जिंद पसंद है आराम देज जिन्दगी पसंद है कि वह ज़्यादा एक्टिविटी नहीं करना उनको पीट फूलने की विवारी और डिस्पेप्शिया हो गया कच्छी डिकारे आना नौजिया जीवा चलना इसे के इनके माउथ की तो इनमें सीट से लाइशन होगा, जानी इनके लार्व होगी वो मीठी होगी मीठी होगी रात में यह दिक्कत बढ़ जाएगी और इसके जो की सिंटम्स है यानि इसका जो में लगेगा यह यह है कि इसके पेसिंट के ऐसा लगेगा कि वह उसके मुह में लगेगा कि बाल है उसको ऐसा फील होगा कि मुह में बाल है मुह और गले में माउथ एंथ्रेक्ट में इसे लगेगा कि बाल की सेंसेशन है जहाँ पी हाला कि कुछ नहीं होगा तुसको sensation जयता फिलोगा अगर ऐसी कोई sensation है तो वहां पर यह medicine जरूर से यूज़ करें बहुत ही ज्यादा effective medicine है अब हम बात करते हैं इसके respirator system के बारे में तो ऐसे पेस्टेंट को खास ही बहुत ज्यादा होगी उनको लगेगा कि इनके सीने में बहुत ज्यादा बलगम है उनको चिश्पेंट होगा वो लगातार खासते रहेंगे लेकिन उनको कफ बहुत कम निकलेगा उनका बलगम बहुत जादा है सीने में लेकिन निकल नहीं रहा इसके साथ इनके बलगम मैं ब्लड भी आएगा तो है इसमें बहुति ज़्यादा effective medicine अब हम बात करते हैं इसके pain की तो इसमें hip pain और कमर में दर्द होता है अब बात करते हैं इसके डोसी की से लेना कैसे है इसकी Allium Sativum Tinture की बहुत ही ज़्यादा effective है यह इसकी 10 बूंदे आप दिन भर में 3 बार आधे कप पानी भी ले सकते हैं इसको लेने के पहले आप अपने होमेपातिक फिजीचन से जरूर कंसल्ट करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें सेयर करें हमारे चैनल को थैंक यू